हेलो एवरीवन, अभी सुबह के बज रहे हैं साढ़े छः। नहा धो कर के आई हूँ, बस घर का सारा काम ख़त्म हो चुका है क्योंकि आज मैं उठी थी साढ़े तीन बजे, तो साढ़े तीन बजे से लगी थी अपने काम को करने में। घर के सारे काम निपटा डाले हैं। अब चलती हूँ रसोई में, और रसोई में ना मैंने मटर चढ़ाई हुई थी, मटर छोले और चने एक साथ में गलाए थे रात में। तो क्योंकि आज बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट डे है और हम लोग फटाफट से सब चीज़ें बना करके कहीं निकलने वाले हैं जस्ट अभी अभी, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा वॉच करें, आप सभी को पता चलेगा कि मैं कहाँ गई और क्या क्या एंजॉय किया। बहुत ज़्यादा मज़ा आई थी आपको बताऊँ नन्हे मुन्ने बच्चों के साथ में। तो बस यहाँ पर मैंने आज ये पिंक वाली साड़ी पहनी है जो कि मेरी फेवरेट साड़ी है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आती है और मेरे कुछ ऐसे सब्सक्राइबर हैं जिनको भी ये मेरी साड़ी बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो बस मैंने अपनी खुशी के लिए, मतलब मुझे अच्छा लग रहा था इसलिए मैंने ये साड़ी पहनी है। ठंडा ज़्यादा लग नहीं रहा था तो बस स्वेटर वगैरह नहीं पहनूंगी क्योंकि अभी थोड़ी देर में धूप निकल जाएगी। तो बस और सारे चीज़ें सब अरेंजमेंट पूरा।
तो देखिए सुबह के बज रहे हैं अभी लगभग सवा आठ हो रहा है और मैं हो गई हूँ तैयार सारे काम करके। और आज पता है चार बजे उठी थी, सब काम खत्म कर लिया है, सब बस इसी आ रहे हैं। तो यहाँ पर जो है आरोही के लगने जा रही दुकान। तो आज मैं कुल मिला के मेरा नया बिजनेस शुरू हो चुका है, जिसकी शुरुआत आज भगवान जी का नाम लेकर के मैं करूँगी। तो आरोही के स्कूल में लग रही दुकान, जिसमें कि मम्मी पापा हेल्प कर सकते हैं, तो मैं जा रही हूँ गोलगप्पे बेचने। नया बिजनेस कैसा लगा मेरा नया बिजनेस ज़रूर बताइएगा, है ना। तो यहाँ देखिए पापा भी रेडी हो ही गए हैं और ये दही चटनी प्याज सब कुछ ले लिया है। और ये देखिए दिखाती हूँ आप लोगों को, ये देखिए गोलगप्पे है ना, गोलगप्पे। और इधर ना इधर सब कुछ रखा है अभी, मतलब मैंने अभी अरेंज नहीं किया है, अभी सब कुछ अरेंज करके बस फटाफट से हम लोग निकलते हैं दोनों के दोनों अपनी अपनी गाड़ी से, ठीक है। बाकी का वीडियो आपको वहीं मिलेगा, वहाँ मिलते हैं हम लोग स्कूल में। तो कैसे आप लोग प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ जल्दी जल्दी लाइक करिए, चैनल पर नहीं हुआ है तो सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। अपना प्यार अपना सपोर्ट इसी तरह बनाए रखें, ठीक है।
तो बस दुकान लगने में जो भी चीज़ों की ज़रूरत होती है वो सब बहुत सारी चीज़ें मैंने एक बैग में कर करके आरोही को दे दी थी, जैसे कि सूखा नमकीन हुआ, चमचे हुए, दोने हुए, जो भी सूखी चीज़ें थी, जितना जो मसाले वगैरह सब कुछ मैंने दे दिया था। तो वो ले कर के पहुंची है स्कूल में वैन से, और फिर अभी मैं बाइक से स्कूटी से हम लोग जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं निकाल रही हूँ ये छोले और मटर और चने बड़े वाले और छोटे काले चने और थोड़ी सी मटर, इन सब चीज़ों को मैंने एक साथ सीटी लगा ली है। लगभग एक किलो ये दाने थे जो कि रात में मैंने गला दिए थे। और देखिए मैं पहुँच चुकी हूँ सब पैकिंग करके, और ख़ास तौर पे साफ़ सफाई का ध्यान रखते हुए, और मैंने बिल्कुल भी प्लास्टिक का यूज़ नहीं किया है। सारा सामान जितना भी लिया है मैंने स्टील के बर्तनों में लिया है, कोई भी चीज़ें प्लास्टिक में नहीं ली है। साथ ही साथ मैंने बच्चों के लिए कि बच्चे हेल्दी रहें और इस वजह से मैंने साफ़ सफाई का ख़ास ध्यान रखते हुए। तो यहाँ पर देखिए फैंसी ड्रेस कंपटीशन था Kavya आरोही।
तो बस स्कूल में पहुंच चुके थे और वहाँ पर देखा कि नन्ही मुन्नी बच्चियाँ ना बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रही थी, बहुत ही प्यारे प्यारे अच्छे अच्छे डांस कर रहे थे। नन्हे मुन्ने बच्चे कुछ ना कुछ बन कर के आए थे, वहाँ पर सभी हमें देखने को मिले। और देख सकते हैं यहाँ पर सारे पेरेंट्स के स्टॉल जो हैं मिल चुके हैं अपने अपने, और यहाँ पर कोई भी टोकन या कोई भी हम लोगों से पैसे नहीं लिए गए थे, सब चीज़ें हम लोगों ने खुद से अरेंज की। ये देख सकते हैं कि किस तरह से बच्चे कितने क्यूट लग रहे हैं ना, आप सब लोग भी देखिए। तो हम लोगों ने बहुत ही अच्छा वहाँ पर इंजॉय किया बच्चों के साथ में, नन्हे मुन्ने बच्चों के साथ में। तो देखिए मेरी दुकान भी जो है लग चुकी थी और सभी बच्चों के मम्मी पापा आए हुए थे हेल्प के लिए। तो जब तक आरोही को अभी छोड़ा नहीं गया था तो हम लोगों ने अपना स्टॉल जो है अच्छे से अरेंज कर लिया था। तो देख सकते हैं आरोही की पानी पूरी, please use the dustbin, use करें डस्टबिन, इसका भी मैंने लगा ध्यान रखा था कि कचरा इधर उधर कोई भी ना फेंके। तो देख सकते हैं सब चीज़ें मैंने स्टील के बर्तनों में ली है, कोई भी प्लास्टिक का यूज़ नहीं किया है। साफ़ सफाई का खास ध्यान रखते हुए ये देखिए इसमें मटर, इसमें मीठी चटनी है और साथ ही साथ यहाँ पर है दही। तो आज हम लगाने वाले हैं golgappakidukan। तो बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाला, बच्चों को क्या बड़ों को सभी को पसंद आता है, ये ऐसी डिश है। तो बस यहाँ पर आपको हर चीज़ की दुकान मिल जाएगी, इडली सांभर डोसा पाव भाजी हर चीज़, मतलब गेम वगैरह भी थे। छोटे छोटे बच्चों ने अपनी दुकानें लगाई थी। तो सिर्फ दुकानें जो लगी हुई थी फिफ्थ क्लास के बच्चे लगाएंगे और फर्स्ट से ले करके ट्वेल्थ तक के बच्चे खाएंगे ले करके। तो देखिए आरोही की पानी पूरी तो हमने दस रुपये और पंद्रह रुपये प्लेट रखा था ताकि बच्चे इजीली ले सकते हैं। बहुत कम कॉस्ट में यहाँ पर कोई आ, सिर्फ और सिर्फ इंजॉय के लिए और बच्चों को कुछ ना कुछ सिखाने के लिए ये सब चीज़ें की गई हैं। तो यहाँ पर आरोही पूरा पूरा देख सकते हैं शेफ़ की टोपी वोपी पहन करके तैयार हो गई है। और यहाँ पर हमारे जो ग्राहक हैं, मतलब हमारी बोनी हो चुकी है और इतनी ज़्यादा अच्छी बोनी हुई कि सिर्फ सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी के बच्चे थे। तो मेरे गोलगप्पे जो है ख़त्म हो चुके थे। फिर मुझे दोबारा दूसरी चीज़ का अरेंजमेंट करना पड़ा। तो आज मेरी दुकान इतनी तेज़ी से चली है ना कि लग रहा था कि अब तो परमानेंट ही दुकान खोलने लेनी चाहिए। और बस बड़े प्यार से सभी बच्चों से मैं पूछ पूछ कर उनको दे रही थी कि कितना तीखा कितना मीठा सबको खाना है। और स्वाद भी हमने इस तरह का रखा था ताकि बच्चे आसानी से खा लें, उनको तीखा ना लगे, बच्चों के स्वाद को ख़ास तौर पे ध्यान में रखते हुए। तो बस यहाँ पर हमारी ज़ोर ज़ोर से चल रही है दुकानदारी। तो क्या कैसा क्या होने वाला है आपको वीडियो में अंत में ज़रूर पता चलेगा कि आज की हमारी कमाई कितनी रही। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा वॉच करें, आपको अच्छा लगे हमारा ये balmela KV के स्कूल का balmela, जो कि बच्चों ने दुकान लगाई है और बच्चे ही खाएंगे। मैं सिर्फ और सिर्फ हेल्प कर रही हूँ क्योंकि आरोही उतना नहीं कर पाती। तो यहाँ पर देख सकते हैं Kavya की क्लास के सारे बच्चे, तो अभी जो है जूनियर की भी छुट्टी हो गई थी तो वो सारे बच्चे भी आ गए थे हमारे पास गोलगप्पे खाने। तो मिलिए मेरे सब्सक्राइबर से,
मम्मी के सब्सक्राइबर। हाँ हाँ।
मम्मी इधर। मम्मी मम्मा इधर इधर देखो। दो मिनट मम्मी आरोही आरोही आरोही।
सब आ रहे सब मुंडी इधर की तरफ़ निकालो सब आ जाएँगे मुंडी सबकी आएगी है ना? हाँ सब आ रहे हैं। चलिए हो गया।
आज तो एकदम मतलब आपको बता नहीं सकती मुझे कितनी ज़्यादा खुशी हो रही है। इस खुशी को पाने के लिए मेरे बच्चों, प्यारे प्यारे बच्चों का मुझे बहुत बहुत धन्यवाद है। आज मतलब मुझे स्कूल में जा कर के ना एक सेलिब्रिटी वाली फीलिंग आ रही थी क्योंकि सारे बच्चे कह रहे थे, आंटी मैं आपका, मैं आपकी सब्सक्राइबर हूँ, मैं आपकी सब्सक्राइबर हूँ, मैं आपकी वीडियो देखती हूँ। तो एकदम इतना अच्छा लग रहा था कि मैं चलो कुछ तो कर रही हूँ, कुछ तो मेरे साथ अच्छा हो रहा है। क्योंकि हमें कुछ ना कुछ बच्चों से बहुत कुछ सीखने को मिलता है और साथ ही साथ बच्चे हमारा इतना ज़्यादा उत्साह बढ़ा रहे थे। फिर हम आ गए थे घर और घर में जितना भी गल्ला था मतलब जितना भी चिल्लर था, जो भी पैसे कमाए थे, लगभग दो हज़ार की दुकानदारी आज की रही है और यहाँ पर पैसे आरोही गिनने में लगी हुई है और वो कह रही थी कि मम्मी इतनी मुझे खुशी हो रही कि मैं बता नहीं सकती हूँ आपको।
कचौड़ी की भी थी।
समोसा कचौड़ी दोनों था?
इडली की भी थी।
बाप रे। इडली की तो मेरे बगल में ही लगी थी और पोहा लगा था मेरे बगल में। आज बहुत कमाई हुई बहुत।
सारे पैसे हैं कितने सारे।
चार पाँच।